नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे रासी फल धाम इटूप चनल में दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो फरवरी से, एक Solar परवरी तूला रासी फल के बारे में दोस्तों यह 10 दूनों में आपका कामियाभी बताने वाले हैं कि अगले यह 10 दुनों में आप सब को किस परकार के फायदे होंगें। अगले यह 10 दुनों में आप सब को कौन कौन से बड़े लाब मिलने वाले हैं। अगले 10 दुनों में आप सब को जीवन पर क्या होने वाले हैं। और आप सब को केसे क्या फायदे और नुकसान होने वाले हैं यह सारी बात हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं दोस्तों आपको किन चीजों से फायदा होगा आपकी केरियर के से रहेंगे बिजनस और बैपार के से रहेंगे और स्वास्त की महत्यपून जानकारी हम आ पिल्कुल भी मिशना करें और इसे आंते तक जडूर देखें वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नौटिफिकेशन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमार बोलेनाट और मालक्ष्मी की किरपाशे आपके सिया 10 दून में अनेक से चमतकारी करेंगे अनेक से उन्नति करेंगे जो कि लोग आपको देखकर आसर चकीद हो जाएंगे सबसे पहले बात करते हैं चानक निती के बारे में दोस्तो चानक निती के अनुसार जो इस्त्री धार्मी विचारव की होती है उससे साधी करके किसी भी वेक्ती की किस्मत चमक जाती है क्योंकि एसी इस्त्री अपने घर को शोरग बना कर रखती है जिस घर में रोजाना सुभा साम भगवान की पूजा होती है, वहां सुख समर्दी का हमेशा वास बना रहता है दोस्तों आप कुछ समय से किसी खास कार को पूरा करने के लिए प्रयास्तरद हैं तो अनुकुल समय आ गया है विद्यार्ती तथा युवा को अभी अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परनाम हासिल होंगे किसे समारों में जाने का भी निमंतरन मिल सकता है प्रोपटी समन्दी खरित परोक्त की करवाई चल रही है तो उसका उचित परनाम सामने आ सकता है प्रोफेशनल पढ़ाई करने वालों को सफलता मिलेगी उधार दिया हुआ पैसा पाने के लिए अनुकुल समय है आप प्रियास रहे दोस्तों आपके भागवान की किरपा से हर मुश्किल से मुश्किल काम आसान होने वाले है कोई उधार दिया हुआ या अटका हुआ पैसा वापस मिलने की उचित संभावना है आपकी आर्थी उस्ति दिल वज सस्तक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनयोग से अपने लक्स के प्रती संगलंग रहे घर का कोई विवादित मासला भी हल होगा परिवार के साथ मरंजन और सौपिंग में समय वितेगा कामकाच और परिवार में बेहतरिन तालमेल भी बना रहेगा प्रेप्रेशनल इस्टिडी के लोग प्रियासत विद्यार्थियों कोई खुश खबरी मिल सकती है दोस्तों आज कोई भी लिया गया महतपूर्णी ने निकट भविस में आपके लिए परिस्तियां बनाएगा इस समय परिस्तियां अनुकूल है घर के वारिश सदस्यों के मार्ग दर्शन रहेगा धार में अथवा अधाद में गती विदियों में भी समय वितित होगा परिस्तियों को अपने पक्स में करने के लिए किसी अनुसितकार का सहरा नाले अनथा परिसानी और अधिक बढ़ सकती है क्योंकि कोई विक्ति आपसे अपनी चुपड़ी बातें करके आपकी गुपती यजना हासिल कर सकता है दोस्तों अपने भावना पर कावु रखें गुस्यों और जल्दबाजी की वज़े से कोई गलत निरने भी ले सकते हैं अपने खर्चों पर नियंतरन रखना ज़रूरी है भूमिया वहान समंदी कोई लोन लेने से पहले किसी अनुभवी से सलाह अवस लें दोस्तों यहाद दो दिनों में आपकी भागवान की चमतकरी ऐसी होगी कि आप कोई भी कार करेंगे तो आपको सफलता ही मिलेगी पर उन्तु आय के साथ साथ वे की भी सिती बनी रहेगी यह समय धहर रखकर व्यतित करने का है वह हम चलाते समय मोबाइल फोन का यादी विल्कुल भी प्रयोग न करें इसमें कोई दुरगाटना होने की आसंका बन रही है तोस्तों फाइनल समिदिक कार में साबधाने रखने की जोरत है जरासी लापरवाई की वज़े से समासियां बढ़ सकती है क्योंकि इस वज़े से आपका नुकसान ही वेठेंगे अपने सभाव तथा कारे सेली पर समय अनुसार परिवर्टनाना आवसक है किसी महत्यपुन वास्तु की खोने की भी असंका बन रही है दुस्तों अपने समान की ध्यान रखें ने तो आपकी नुकसान की बिस्तिदी बन रही है घर के किसी वारिष्ट सदस के मदलता से समंध मधूर बनेंगे कोई भी कार करने से पहले उसकी सफलता सुनिश्चीत करें जल्दवाजी में लिए गए फैसले नुकसान दे सकते हैं समाजी गतिविदियों में भी आपका युगदान अवस्द हैं दोस्तों व्यर्थ की गतिविदियों से समय वेतित करने की वज़े से आपके कुछ महत्यपून काम अधूरे रह सकते हैं घर में किसी छोटी सी बात को लेकर आकरान ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए ज़्यादा कुरूत करने से बचे दोस्तों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर मत भेद हो सकता है कोई कोट केस चल रहा है तो बहुत सूजबूज और विवेक से काम लेने की ज़रुत है अपना दिर्ष्टी कोन सकारतमा बना कर रखें दोस्तों अपने उपर अतिरिक्त कारभार लेने से अतिधिक ठकान और परेशानी महसूस करेंगे बहतर हो कि अपने काम को अनलोगों के साथ में बाटें किसी भी समस्या को सांति पूर्ण तरीके से सुल जाने का प्रयास भी करें आपको ज़रोड़ी सफलता मिलेंगे आपको प्रयास करने से पीछे नहीं हटना चाहिए दोस्तों माता पिता अत्वा किसी वारिष्ट ब्रक्ति के आत्म सम्मान को ठेस ना पहुंचा है इस समय अपनी मनोब्रती को सकारतमा बना कर रखने के ज़रुत है विद्यार्थियों को किसी प्रजेक्ट में सफलता मिलने से उनका आत्मबल कमजोर हो सकता है दोस्तों दूसरे दिन बिजनेस बढ़ाने के लिए अच्छा दिन है कोई उपलदी मिले तो उसे तुरंद हासिल करें निसीदी आपको सकारतमा नतिजे मिलेंगे नोकरी प्रेसा लोगों को भी अपने प्रजेक्ट में उच्छित सफलता मिलने वाली है तोस्तों भगवान की किरपा से यह दो दिनों में आपकी वेबसाइक काम बहुत अच्छे तरह से गुजरेंगे मेडिया संपर सुत्रों के माध्यम से वेबसाइक समयंदी उत्तम जानकारिया हासिल करना जरूरी है किसे वे नएक काम को सुरू करने से पहले परवारी सद्वस्रे के साथ विचार जरूर कर लें निसीदी उचित सला मिलेगी नोकरी पैसा लोग ऑफिस में अपना उचित वेहवार बना कर रखें बीजनेस में बढ़ाने के लिए नई योजना पर विचार होगा इसमें मार्केटिंग समयंदी कामों पर ज़्यादा ध्यान दें किसी करुचारी की नाकारतमां गतिवीदी की वज़े से ओडर कैंसिल हो सकता है नोकरी के लिए परजेक्ट को लेकर अपने कोई योजना गलत हो सकती है तोस्तो कार रस्तल पर वरस्ता और अनुसासन रखें इस वक्त कुछ कड़े और महतोपुन फैसले लेने की जोरत है हलाकि किसी अनुवी व्यक्ति का सहयुग आपकी कार पर पूरी तरह साहता और मदद करेगा कोई ओफेसियल यातरा भी हो सकती है बिजनेस में मेहनत का पूरा फायदा मिलेगा बड़ा ओडर भी मिल सकता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट समंधी बिजनेस में फायदा हो सकता है नोकरी पैसलों को कोई ओफेसियल यातरा भी ओडर मिल सकता है दोस्तों यह दो दिनों में आपकी व्यक्ति से पैसा उधार ने ले किसी बैंक से ही लोल लेने की कोसिस करें तभी बैपार में सफलता मिल सकती है दोस्तों इसे में बिजनेस में एक्स्ट्रा कामों की जम्यदारी मिल सकती है पिलाल वर्तमान गतिविदियों पर ध्यान दें कुछ नए ओडर मिलने की संभावना है पर तु सोच समझ कर ही निर्दे ले सरकारी सेवरत लोगों को कोई ओफिसियल यातरा का ओडर मिल सकता है वैफसा में किसी अनिस करमचारी की वज़े से दिक्कता सकती है इसे में धैर और विवेक से काम लेना उचित रहेगा क्योंकि ज़्यादा रोग टोग करने की वज़े से विवेस्ता विगल सकती है ओफिस में कोई टार्गेट पूरा होने से रहात मिलेंगे दोस्तों कारचेट में करमचारी तता सहगियों का पूरन शहयोग रहेगा उत्पादन छमता बढ़ेगी युवाओं को अपने भावी समिंदी युजणाव पर पूरा ध्यान रहेगा कुई बात करते हैं लव लाइब की दोस्तों दामपत सम्मंदों में मदूरता रहेगी प्रेम सम्मंदों में भी और अधिग नजदी की आएगी पती पत्नी आपसे समानजस दोरा घर की विवस्ता को उचिद बनाये रखेंगे प्रेम सम्मंदों में भी एक दुसरी के परती विश्वास रखना ज़रूरी है दोस्तों घर परिवार में सुखनामा महोल रहेगा घर में बच्चे की किलकारी सम्मंदी सुखना मिलने से प्रशनुता पूर्ण महोल रहेगा कुछ समय परिवारी सदस्यों के साथ मरंजन और घूमने फिरने के लिए निकालना उचिद रहेगा लापार्टनर की भावनाव को कद्र करें दोस्तों परिवारी वतारण सुखन रहेगा यूआवर अपने दोस्ती में मर्यादा का ध्यान अवस्य रखें परिवारी जनों के साथ समय वितित करने से ताजगीवा उर्जावान महसूस करेंगे घर में भी खुसी का वतारण रहेगा अब बात कलते स्वास्त की रिक्स परवर्टी की कार्यों से दूर रहे हैं गिरने अत्वा वहान आधिक से चोट लगने की आसंका बन रहे हैं ठकान हावी रहेगी नकरतमे विचारों को अपने उपर हावी ना होने दें मेडिर्शन पर भी ध्यान देना जरूरी है किसी चिंता की वज़े से नीन ना आने की सिकायत रहेगी व्यत की बातों को तनाव को अपने उपर हावी ना होने दें दोस्तों स्वास्त अतियुत्तम रहेगा सिर्फ इस समय अपनी मान से इस्ती को साकरतमा बना कर रखने की जरूरत है तनावर और डिस्प्रेशन की इस्ती से बचने के लिए साकरतमा प्रव्रति की लोगों के साथ समय बेचित अवस्य करें आपको स्वास्त रखेंगे बलट पिरसर तथा डायविटिज लोगों को अपना विसेज ध्यान रखें तथा निमित जांच भी अवस्य करवाएं दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपके उपाये के बारे में दोस्तों आप हर मुस्किल से का मुस्किल असान करने के लिए और अपने मनुकामनाएं पूर्ण करना चाहते हैं तो दोस्तों हनुमान जी के किर्पा पाने के लिए मंगलबार के दिन शनान करके शाफ कपड़े पहनने के बात सर्सों का तेल का दीपक किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे जलाएं आपको सभी मनुकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे साथ ही साथ दोस्तों हनुमान जी को सिंदुर का चोला चड़ाने से भी सुफल प्राप्त होंगे तो दोस्तों आप बात करनाता है अपका भागसाली रंग और भागसाली अंग क्या है दोस्ता आपका भागी सलीरंग हारा है और भागी सलीरंग नौ है दोस्ता अगर हमरा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक और सब्सक्राइब जड़ु करें और दोस्तों को भी सेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में सच्छे मन से सरधा मन से जैश्री रम जड़ु लिख जिससे हनुमान जी आपको शारी कर्ष्ट को दूर कर सके और आपको सभी मनुकामनाय पूर्ण कर सके धन्यवाद